आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं सर्वे से संबंधित बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में, क्योंकि जिस एरिया में अभी वर्तमान में सर्वे हो रहा है उस एरिया का जो भी प्रॉपर्टी का ओनर है, जो भी रैयत है, उसको बहुत सारा परेशानी हो रहा है। किसी व्यक्ति का जो है ऑनलाइन रसीद ज़मीन का नहीं दिख रहा है, तो किसी का केवाला नहीं मिल रहा है, तो किसी का जमाबंदी नहीं है, किसी का पुराना खतियान है वो फट गया है, जल गया है, एक सौ प्रकार का जो है प्रॉब्लम हो रहा है। तो यही प्रॉब्लम को देखते हुए भूमि सुधार विभाग के द्वारा जो है टाइम टू टाइम जो है अपडेट जारी किया जा रहा है। बहुत व्यक्ति के द्वारा ये भी हमसे पूछा गया था कि हम बाहर रह रहे हैं, किसी भी स्थिति में हम सर्वे में भाग नहीं ले सकते हैं। तो नया अपडेट के बाद आप यदि सर्वे में भाग नहीं भी लेंगे तो भी कोई दिक्कत होने वाला नहीं है, लेकिन आपको कुछ प्रोसेस को फॉलो करना होगा। वो प्रोसेस हम आपको बताने जा रहे हैं। आप कहीं भी रह रहे हैं, आप ऑनलाइन जो है मतलब सर्वे का फॉर्म भर दीजिए, प्रपत्र टू और प्रपत्र थ्री वन जो है वो आप कहीं से भी भर सकते हैं। उसके बाद जिस टाइम में फील्ड पे जो है मतलब सर्वे करने आएगा उस टाइम में यदि आप उपस्थित नहीं भी रहते हैं और आप ही का ज़मीन है, आप ही के नाम से ज़मीन है, या फिर आपका फैमिली में किसी व्यक्ति के नाम से ज़मीन है और आप गार्जियन है, ऐसी स्थिति में आप बाहर रहते हैं तो भी कोई समस्या होने वाला नहीं है। या फिर आपका पूर्वज के नाम से ज़मीन है, आप बाहर में रह रहे हैं तो भी यहाँ पे कोई दिक्कत होने वाला नहीं है, क्योंकि आपका जो भी फैमिली का कोई भी व्यक्ति है वो भी वहाँ सर्वे में जाके भाग ले सकता है और वो ज़मीन के बारे में जो भी जानकारी है उसको बता सकता है। तो वहाँ मुख्य रूप से जानकारी यही बताना है कि आपका प्रॉपर्टी कौन है, कौन सा प्लॉट आपका है, वो चिन्हित किया जाता है। साथ ही साथ जो है वहाँ पे एरिया चौहद्दी भी बताना होता है। तो आपका परिवार का कोई भी सदस्य वहाँ जाके ये इन्फॉर्मेशन जो भी कानूनगो है, अमीन है, उसको दे देगा तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। क्योंकि हमको जो है बहुत सारा जो है कमेंट आया हुआ था, बोल रहा था हम बाहर में है, हमको बहुत कर्ज है, हम यहाँ से घर जा नहीं सकते हैं, काम छूट जाएगा। इस प्रकार का जो है बहुत व्यक्ति के पास समस्या रहता है। तो आप बाहर में भी है तो कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, लेकिन आपके पास जो है प्रॉपर्टी का कागजात होना चाहिए। यदि आपका कागजात भी नहीं है तो ऐसे स्थिति में रेयर केस में जो सबसे कम से कम डॉक्यूमेंट का रिक्वायरमेंट है, आवश्यकता है, वो है लगान रसीद। यदि प्रॉपर्टी आपका कब्जा में है, आप उसको जोत रहे हैं या फिर आपका उस पर घर बना हुआ है और आप ही का कब्जा में हंड्रेड परसेंट, उस पर कोई दूसरा व्यक्ति जो है दावा नहीं कर सकता है, तो ऐसे स्थिति में यदि आपके पास सिर्फ लगान रसीद है तो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट आपका काम हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। लेकिन आप नहीं भी रहते हैं तो ऐसे भी स्थिति में आपका घर का कोई भी सदस्य उस प्रॉपर्टी को आइडेंटिफाई कर देगा, बता देगा कि यहाँ से यहाँ से है, साथ ही साथ उसका एरिया चौहद्दी बता देगा, तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होने वाला है। ऐसा नहीं है कि आपको हर हाल में आना ही होगा। पहले जो है ऐसा अपडेट था कि आपको आना ही पड़ेगा, लेकिन अब आप यदि नहीं भी आएंगे तो भी काम चल जाएगा। लेकिन यहाँ पे ध्यान रखना होगा कि आपका प्रॉपर्टी बिल्कुल साफ सुथरा हो, उस पर किसी प्रकार का विवाद ना हो। ऐसा ना कि प्रॉपर्टी का सिर्फ लगान रसीद आपके पास है, उस पर कब्जा कोई दूसरा व्यक्ति किया है, तो फिर आपको परेशानी हो सकता है। क्योंकि जो व्यक्ति कब्जा किया है उसको भी ये चीज़ पता है कि सर्वे हो रहा है, वहाँ पे डॉक्यूमेंट जो है मांगा जाएगा, तो हो सकता है वो कोई ना कोई फर्जी जो है खतियान ही तैयार कर ले उस प्रॉपर्टी का, कुछ भी हो सकता है। तो ऐसे स्थिति में आपको वहाँ पे उपस्थित रहना अनिवार्य है, ठीक है। यदि किसी प्रकार का कोई विवाद का स्थिति हो, या फिर हो सकता है कि आप लोग आपसी बंटवारा किए हैं, आपस में भाई के बीच बंटवारा हो गया है, लेकिन जो बहन है उसको जो है वंशावली में जगह नहीं दिया गया है, तो भी स्थिति में दिक्कत हो सकता है। बहुत व्यक्ति के द्वारा ये हमको कहा जा रहा था कि मेरा तो सरकारी प्रॉपर्टी में घर ही बना हुआ है। तो देखिए, जो व्यक्ति का घर बना हुआ है तो उसका घर नहीं टूटेगा, आप निश्चिंत रहें, क्योंकि ये जो सर्वे हो रहा है इसमें सर्वे में किसी का घर तोड़ा तोड़ी नहीं होगा, ठीक है। और जो सरकारी प्रॉपर्टी है उस पर यदि आप किसी प्रकार का कोई दावा नहीं किए हैं या फिर आपके पास कोई कागजात उस प्रॉपर्टी का नहीं है और न कागजात बनाने का आप प्रयास किए हैं, तो ऐसे स्थिति में जो सरकारी प्रॉपर्टी है उसका खाता सरकार के नाम से ही खुलेगा, आपके नाम से नहीं खुलेगा। यदि आप कोई सरकारी प्रॉपर्टी पर लंबे समय से कब्जा किए हुए हैं, तीस साल या इससे ज़्यादा समय से कब्जा किए हुए हैं, चाहे कब्जा किसी भी रूप में क्यों न हो, उस प्रॉपर्टी का जो भी मतलब सरकारी प्रॉपर्टी है जिस पे आप कब्जा किए हुए हैं तीस साल या इससे ज़्यादा समय से, उस पर आप खेती कर रहे हैं या फिर आप किसी प्रकार का उस पर मतलब आपका कब्जा में हो, कब्जा में होना चाहिए, चारागाह बनाए हुए हैं या पशु का रहने का शेड बनाए हुए हैं, या फिर उस पर आप घर ही क्यों न बनाए हुए हैं, ठीक है। जब तक आपके पास पेपर न होगा, ठीक है, तब तक आपको काफ़ी दिक्कत हो ही सकता है। लेकिन यदि घर का स्थिति हो, घर बनने का स्थिति हो, यदि घर बना हुआ है तो ऐसे स्थिति में ये नहीं है कि सर्वे में घर तोड़ दिया जाएगा। घर तोड़ने का जो प्रोसेस होता है वो काफ़ी लंबा प्रोसेस होता है। पहले आपको नोटिस वगैरह आएगा, अवगत कराया जाएगा, हालांकि वो जब आएगा तब सोचा जाएगा। हम सर्वे पे मुख्य रूप से फोकस करते हैं। हालांकि यदि कोई सरकारी प्रॉपर्टी पर तीस साल या इससे ज़्यादा समय से आपका कब्जा है तो उस प्रॉपर्टी का कैसे डॉक्यूमेंट आप तैयार कर सकते हैं, इस विषय पर भी हम पहले से वीडियो बना के अपलोड किए हुए हैं, तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो जाकर देख सकते हैं और अधिक से अधिक जानकारी ले सकते हैं। उसका जो कागजात बनाने का जो स्टेप है, जो प्रोसेस है, वो कैसे होता है, वो पूरा प्रोसेस को मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया हुआ है, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। साथ ही साथ अभी जो ये आप वीडियो देख रहे हैं, ये वीडियो जैसे खत्म होगा वो वीडियो इधर स्क्रीन पे आएगा आपको, तो आप उस वीडियो पे क्लिक करके ये देख सकते हैं यदि कोई सरकारी प्रॉपर्टी पर लंबे समय से तीस साल या इससे ज़्यादा समय से आपका कब्जा बरकरार है, लगातार कब्जा किए हुए हैं तीस साल से, तो ऐसे स्थिति में उस प्रॉपर्टी का कागजात आप अपने नाम से कैसे तैयार करवा सकते हैं, इस वीडियो में पूरा डिटेल में बताया गया है, तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं। ऐसा नहीं कि मतलब टोटल पेपर आपको दिखाना, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यदि आपको कोई ज़मीन गिफ्ट डीड में मिला है, मतलब गिफ्ट डीड से आपको जो है हासिल हुआ है, तो वहाँ पे आप गिफ्ट डीड दिखा सकते हैं, या फिर कोई आपको जो है दान पत्र के द्वारा किया गया है, दान में ज़मीन मिला है तो वहाँ दान पत्र आप उसको जो है वहाँ पे दिखा सकते हैं सर्वे में। सिर्फ आपका जो है ना मतलब कुछ एक डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पे दिखाना आवश्यक है। यदि आप कोई डॉक्यूमेंट ही नहीं दिखाएंगे तो ऐसे स्थिति में जो है परेशानी हो जाएगा, उसका जो है खाता आपके नाम से खुलेगा ही नहीं, क्योंकि वहाँ पे जो सर्वे हो रहा है कोई ना कोई एविडेंस आपको देना बहुत आवश्यक है। यदि आपका कोई डॉक्यूमेंट ही नहीं है तो ऐसे स्थिति में आप ऑनलाइन जो है पुराना से पुराना जमाबंदी निकाल सकते हैं, केवला ऑनलाइन निकाल सकते हैं, पुराना से पुराना खतियान ऑनलाइन निकाल सकते हैं। साथ ही साथ यदि आपका रसीद बहुत पुराना है तो ऐसे भी स्थिति में उसको रसीद को जो है ऑनलाइन अपडेट किया जा सकता है, नया जो इंटरनेट से कटता है वो रसीद आप निकाल सकते हैं। यदि आपका प्रॉपर्टी का डॉक्यूमेंट ऑनलाइन अपडेट नहीं होगा, यदि इंटरनेट पे आपका ज़मीन का जो है डॉक्यूमेंट शो नहीं करेगा तो ऐसी स्थिति में आप ऑनलाइन रसीद नहीं कटवा सकते हैं। तो आपको सबसे पहले करना क्या होगा, आपका जो भी प्रॉपर्टी का डॉक्यूमेंट है उसको ऑनलाइन जो है अपडेट के लिए जो है आवेदन करना होगा। कैसे आवेदन करेंगे इस विषय पर भी हम पहले वीडियो बना के जानकारी दिए हुए हैं। साथ ही साथ पुराना से पुराना जमाबंदी आप कैसे निकालेंगे उसके विषय में भी हम जो है वीडियो बना के पहले जानकारी दिए हुए हैं। तो आप एक बार जो है मेरा प्रीवियस वीडियो को जाके देख लीजिए। यदि आप दो से तीन वीडियो देख लेंगे तो आपका जो है सारा जो है डाउट वो सब क्लियर हो जाएगा। हम पुराना वीडियो में ये भी बताए हैं कि आपका कितना पुराना से पुराना केवाला हो, खतियान हो, रसीद हो, मतलब जमाबंदी हो, कोई भी कागजात आप बहुत ईजिली घर बैठे अपना मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। आपको कहीं भी भागदौड़ करने का आवश्यकता नहीं है, कहीं भी नाजायज़ पैसा खर्च करने का आवश्यकता नहीं है। यदि कोई सरकारी ज़मीन पे आपका कब्जा है तो उसका कागजात कैसे तैयार किया जाएगा वो वीडियो यहाँ पे आ गया, उस पर क्लिक करके वो वीडियो आप देख सकते हैं।